अस्सलाम वालेकुम, Mehak vlog and recipe में आपका स्वागत है। तो आज बनाएंगे मकरोनी। तो यहाँ पर जो है मैंने मकरोनी ले लिया है। आप अपनी फैमिली के हिसाब से मकरोनी ले लेना। मैंने अपनी फैमिली के हिसाब से मकरोनी ले लिया है। आज जो है आपको अम्मी recipe नहीं देंगे, आज मैं आज मैं आपको recipe देने वाली हूँ। आज मैंने कहा कि आज अब मैं आपको recipe दूंगी करके। तो मकरोनी मकरोनी के हिसाब से मैंने मटर ले लिया है। एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, प्याज को हम बारीक चॉप कर देंगे। एक मीडियम साइज़ का टमाटर टमाटर को भी हम कटिंग कर देंगे बारीक। गार्निशिंग के लिए कोतमीर ले लेंगे। दो टुकड़े अदरक के लेंगे, अदरक को भी हम कटिंग करेंगे। दो हरी मिर्ची लिए, हरी मिर्ची को मैंने इस तरीके से कटिंग करी। तीन चार लहसुन के कलियाँ लिए हैं मैंने, उसको मैंने बारीक चॉप कर दिया है। मकरोनी मस, मकरोनी मसाला आता है, वो मैंने आधा चम्मच लिया है। आधा चम्मच मैंने पास्ता सॉस लिया है। एक चम्मच मैंने शेज़वान चटनी ली है। तो इसके आगे का प्रोसेस क्या है तो वो मैं आपको बताती हूँ। तो मैं जो है अभी गैस को ऑन करूँगी। तो बिस्मिल्लाह बोल के अभी हम गैस को चालू कर देंगे। तो अपनी गैस चालू होगी, उसके बाद में अपन रख देंगे कढ़ाई। कढ़ाई रख, अपनी हल्की कढ़ाई जो है गर्म हो गई, उसके बाद में अपन डालेंगे इसके अंदर पानी। तो एक्चुअली मुझे और अम्मी को है ना लोटे का ही अंदाज़ है, तो मैं आपको बताती हूँ कि मैंने कितना पानी डाला है। मैंने एक और आधा ग्लास जो है मैंने पानी डाला है, ग्लास और आधा ग्लास मैंने पानी डाला है इसके अंदर। एक आधा ग्लास हम पानी डालेंगे इसके अंदर। आप ये recipe ज़रूर ट्राई करें, कमेंट बॉक्स में लिखिए कैसी बनी है, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें। तो ऐसा है, तो अब जो है कढ़ाई थोड़ी मेरी टेढ़ी थी तो मैंने उसे थोड़ा सीधा कर दिया। तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें। तो अपना पानी जो है हल्का गर्म हो गया, उसके बाद में अभी अपन डालेंगे इसके अंदर तीन से चार ड्रॉप ऑयल के, मतलब तेल के तीन से चार ड्रॉप अपन डालेंगे। उसके बाद में अपन डालेंगे एक चुटकी नमक डालेंगे, हम ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे, हम एक चुटकी ही नमक डालेंगे। मेरे एक चुटकी में थोड़ा कम था तो मैंने ऊपर से डाला, पर हम एक चुटकी परफेक्ट नमक डालेंगे। अभी अब जो है अपना पानी जो है गर्म हो गया है, तो अब तो अभी अपन गैस को मैंने फास्ट कर दिया कि हमारा पानी और भी अच्छे से गर्म हो। अब हम इसके अंदर मकरोनी और मटर दोनों भी हम साथ में डालेंगे। मकरोनी भी डाल देंगे साथ में और मटर भी डाल देंगे, हम दोनों भी हम साथ में डाल देंगे। तो मैं अभी मकरोनी डाली, मकरोनी के बाद में अब मैं मटर डाल रही हूँ। अभी मकरोनी मटर हम दोनों को भी एक साथ में जो है पका लेंगे हम इसे एक साथ में। तो मटर भी जो है मैंने डाल दिया। मटर डालने के बाद मैं इसे मीडियम गैस पे रखी हूँ, मतलब ज़्यादा फास्ट पे नहीं रखी हूँ, थोड़ा सा मैंने थोड़ा फास्ट के ऐसा रखी हूँ करके। अब जो है हम थोड़ा हिला लेंगे इसे, मतलब कि नीचे लगे ना मकरोनी जो है हमारी नीचे लगे ना, नहीं तो हमारी जो मकरोनी है नीचे लग जाती है, तो नीचे लगे ना करके हम पकाएंगे मकरोनी। अभी जो है मैं इसे हल्का सा मतलब मतलब फास्ट से थोड़ा हल्का सा मैंने ये किया है। आप अगर मेरे बटन को देखेंगे तो तो उस हमें इसे पका लेना है, अच्छा उबाल आने दे देना है मतलब।
तो माशाल्लाह ये देखिए अच्छा उबाल भी आ गया है और माशाल्लाह मकरोनी देखिए कितनी अच्छी नरम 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 भी हो गई है और मटर भी हमारा हल्का नरम हो गया है। तो माशाल्लाह बहुत अच्छा बन गया। मैंने गैस को कर दिया बंद और अभी जो है ना हम हल्का पानी भी हम पानी के साथ में हम लेंगे थोड़ा। क्यों? क्योंकि हम थोड़ा पानी इसलिए लेंगे कि हमारी, हम जब मकरोनी रखेंगे, हम जब हमारा मसाला तैयार करेंगे तो हमारी मकरोनी जो है वो सूख के कड़क ना हो जाए। तो इसलिए हम पानी लेंगे। नहीं तो पानी नहीं लेंगे ना तो हमारी मकरोनी जो है सूख के कड़क हो जाएगी। तो फिर खाने में जो हमारे मज़ा नहीं आएगा। हम इतनी मेहनत करें तो अच्छा बनना चाहिए ना खाना। तो ऐसा है तो हम थोड़ा इसका पानी भी लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसका थोड़ा पानी भी लिया और मकरोनी को जो है निकाल के, ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, मैंने पानी भी लिया इसका और अभी मैंने इसे निकाल के प्लेट में रख दिया है। तो इसका आगे का क्या प्रोसेस है वो मैं आपको बताती हूँ। तो मैंने अभी गैस पे कढ़ाई जो है वो गर्म होने रख दिया है। अपनी कढ़ाई हल्की सी गर्म है, ज़्यादा गर्म नहीं है, हल्की सी अपनी कढ़ाई गर्म है। तो अभी अपन डालेंगे इसके अंदर तेल। तो मैं तेल कितना चम्मच डाल डाली तो मैंने तेल एक चम्मच जो है मैंने तेल डाल दिया है। वैसे भी मकरोनी में जो है तेल जो है अपने को कम ही लगता है, ज़्यादा तेल अपने को लगता नहीं। तो मैंने एक चम्मच जो है मैंने तेल डाल दिया है। अभी जो अपना तेल जो है वो गर्म हो गया, उसके बाद में अपन डाल देंगे अदरक। बारीक चॉप किया हुआ अपन अदरक डाल देंगे। अदरक डालने के बाद में अपन डालेंगे अभी लहसुन। बारीक चॉप किया हुआ लहसुन डाल देंगे अपन पूरा। अदरक, लहसुन दोनों डाल देंगे अभी अपन। तेल अपना अच्छा गर्म हो गया। अब उसके बाद में मैंने स्लो थोड़ा मीडियम गैस रखा। अब अपन इसको अदरक लहसुन को तेल में मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स आप ये recipe ट्राई करें, कमेंट बॉक्स में लिखे कैसी बनी है। चैनल को सब्सक्राइब करिए प्लीज़, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अभी अपना अदरक लहसुन गया, उसके बाद में अपन अपन डाल देंगे इसके अंदर प्याज। प्याज डाल देंगे अभी अपन इसके अंदर। तो मैं अभी प्याज डाल रही थी इसके अंदर, प्याज मैंने डाल दिया। प्याज डालने के बाद में अभी अपन इसको मिक्स करेंगे तेल में, अदरक लहसुन में अपन इसको मिक्स कर देंगे। कैसी लगी आपको मेरी recipe? तो मिक्स कर दिया। अभी अपन जो है ना प्याज को नरम होने देंगे, हल्का नरम करेंगे, ब्राउन नहीं होने देंगे हम, प्याज को हल्का सा नरम कर देंगे, ठीक है। प्याज जो है अपनी हल्की नरम हो गई। उसके बाद में अभी अपन डाल देंगे टमाटर। टमाटर के साथ में हरी मिर्ची डाल देंगे अपन। टमाटर हरी मिर्ची दोनों एक साथ में डाल देंगे।
अब जो अपन इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे प्याज, हरी मिर्ची को। बहुत अच्छी खुशबू आई थी। अम्मी ने खाया था तो अम्मी को बहुत पसंद आया था मकरोनी। आई होप आपको भी पसंद आएगा अगर आप बनाएँगे तो। तो अब उसके बाद में हम डाल देंगे मकरोनी मसाला। मकरोनी मसाला आता है वो हम डाल देंगे। उसके बाद में हम डाल देंगे पास्ता सॉस। पास्ता सॉस डाल देंगे। हम वेस्ट नहीं करेंगे, मैं बस पूरा कटोरी से निकाल के डाल रही थी, वेस्ट कोई चीज़ नहीं करना चाहिए हमें। उसके बाद में डाल देंगे हम शेज़वान चटनी। ये थोड़ा सा लाने के लिए भी बहुत सा बोलते हैं ना मेहनत लगती है, तो ऐसा है, तो हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए कोई भी चीज़। अब ये सारे मसाला डालने के बाद में मतलब उसके बाद में हम मिक्स करेंगे इसको अच्छे से कि सारे मसाले एक दूसरे के आ, में घुल जाए, अच्छा फ्लेवर लाए, टेस्ट आए, तो ऐसा है। तो अब उसके बाद में हम डाल देंगे इसके अंदर मकरोनी और मटर हम डाल देंगे इसके अंदर। इसका पानी भी है वो भी हम डाल देंगे इसके साथ में। बहुत तो अम्मी को तो बहुत पसंद आई थी। अम्मी ने कहा कि बहुत अच्छा बना है। मैंने अपनी दीदी को भी फ़ोटो भेजा था तो दीदी भी बोली अरे वाह तूने बहुत अच्छा बनाई है, जब मैं आऊँगी तो मुझे ज़रूर <laughs> खिलाना करके, ऐसा है। तो अभी हम मकरोनी और मटर जो है वो डाल दिए। उसके बाद में हम इसको अच्छे से ऊपर नीचे करेंगे कि मसाले मसाले में ये घुल जाए, मिल जाए। तो हम इसे अच्छे तरीके से ऊपर नीचे करके मिक्स कर देंगे। आप लोग लाइक भी करिए प्लीज़, आप लोग वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को फुल वॉच करें। तो अब इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे, ऊपर नीचे कर देंगे। तो बहुत इजी झटपट सा बन जाता है, फटाफट से बन जाता है, ज़्यादा जो है टाइम भी नहीं लगाता है बनने के लिए, ऐसा है। तो अब हम डाल देंगे इसमें नमक। नमक जो है मैंने अपने टेस्ट के हिसाब से जो है नमक डाला है, तो आप जो है अपने टेस्ट के हिसाब से जो है नमक डाल देना। तो ऐसा है, बहुत झटपट सा है, इजीली बन जाता है फटाफट से, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप इसे नाश्ते में बना के खा सकते हैं या फिर शाम के टाइम में भी आप लोग बना के इसे खा सकते हैं, जल्दी जल्दी बन जाता है। तो ये देखिए अच्छे तरीके से जो है ये हाँ मिक्स हुआ। तो मैंने स्लो गैस कर दिया अभी कि ये नीचे लगे ना। अब उसके बाद में डाल देंगे हम कोतमीर जो हमने गार्निशिंग के लिए रखे थे, तो हम कोतमीर डाल देंगे। कोतमीर डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। बिल्कुल भी मकरोनी जो है मेरी नीचे लगी नहीं है, नहीं तो जल्दी से मकरोनी नीचे लग जाती है। तो ऐसा है, तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत ही यमी, बहुत ही टेस्टी, आप ज़रूर बनाना। तो देखिए मस्त एकदम बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी। तो अपनी जो मकरोनी जो है अपनी रेडी हो गई है तो आप ज़रूर ट्राई करना। मैं करती हूँ गैस को बंद। तो आइए आप लोग भी बिस्मिल्लाह करने के लिए। तो मकरोनी अपनी गर्मा गर्म रेडी हो गई है तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में लिखना कैसी बनी है। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए आपकी फ्रेंड्स में या फिर आपके रिश्तेदारों में शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को भी फुल वॉच कीजिए। और कैसी लगी आज को आप, आपको मेरी recipe वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।